हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि HTML में डेफिनेशन लिस्ट क्या होती है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है डेफिनेशन लिस्ट, जिसको लिखा जाता है dl से। dl का मतलब होता है डेफिनेशन लिस्ट। इसके बाद यहाँ पे हम इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है ए डेफिनेशन लिस्ट, जिसको बोला जाता है dl, consist of alternating definition term. तो डेफिनेशन टर्म जो होती है वो dt होती है, एंड डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन, और डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन को लिखा जाता है dd से। Definition list start with dl and ends with dl, और एंड जो इसका किया जाता है ये फॉरवर्ड स्लैश लगा के dl लिखा जाता है। The dt tag goes in front of each term to be defined with a dd tag in front of each definition. तो ये डेफिनेशन लिस्ट इसकी डेफिनेशन है। इसके बाद ये देखो यहाँ पे dl लिखा, डेफिनेशन लिस्ट लिखी। इसके बाद यहाँ पे dt लिखा, dt में हमने कीबोर्ड लिखा। अगर हम कीबोर्ड के बारे में कुछ बताना चाहते हैं तो वो dd में लिखेंगे। तो ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है dd एन इनपुट डिवाइस। कौन है इनपुट डिवाइस? कीबोर्ड। तो ये जो कीबोर्ड है ये यहाँ पे लिखा जाएगा और ये जो dd है ये थोड़ा यहाँ से इसके कीबोर्ड से आगे से यहाँ से लिखा जाएगा। तो ये है डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन। इसके बाद हम dl को बंद करेंगे। ये देखो ऊपर dl को ओपन किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे dl को बंद करेंगे। इसके बाद जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे तो ये देखो यहाँ पे कीबोर्ड, कीबोर्ड कहाँ पे लिखा हुआ है? dt में, डेफिनेशन टर्म में। तो ये कीबोर्ड यहाँ पे आया। इसके बाद कीबोर्ड के बारे में हमने यहाँ पे लिखा हुआ है एन इनपुट डिवाइस। ये कहाँ पे लिखा हुआ है? dd में। तो ये जो है ये यहाँ से आगे से लिखा जाएगा। ये देखो एन इनपुट डिवाइस, ये कीबोर्ड आ गया। और ये देखो ये इसके बारे में कीबोर्ड के बारे में बताया गया है, तो ये आगे से यहाँ से लिखा जाएगा। इसको आगे हम नोटपैड में समझेंगे। ये एक प्रोग्राम है create a web page to display definition list in HTML। इसके बाद ये देखो यहाँ पे नोटपैड में हमने डेफिनेशन लिस्ट का एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। सबसे ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, इसके नीचे लिखा हुआ है हेड, इसके नीचे लिखा हुआ है टाइटल और यहाँ पे लिखा हुआ है डेफिनेशन लिस्ट। इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है, हेड टैग को बंद किया हुआ है, बॉडी टैग को यहाँ पे शुरू किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे हेडिंग टैग को स्टार्ट किया हुआ है एच वन। इसके बाद यहाँ पे डेफिनेशन लिस्ट ये यहाँ पे ओपन किया हुआ है। ये देखो dl लिखा हुआ है, dl का मतलब है डेफिनेशन लिस्ट। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है dt definition term, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कीबोर्ड। इसके बाद कीबोर्ड के बारे में हम कुछ बताना चाहते हैं तो वो लिखेंगे हम dd में, डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन।
एन इनपुट डिवाइस, ये हमने यहाँ पे लिखा। इसके बाद dt फिर स्टार्ट किया definition term, इसके बाद यहाँ पे लिखा मॉनिटर। अब मॉनिटर के बारे में हम कुछ बताना चाहते हैं तो वो हम लिखेंगे dd में। तो एन आउटपुट डिवाइस, मॉनिटर क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है। इसके बाद फिर यहाँ पे dt, dt में हमने लिखा हुआ है स्कैनर, और स्कैनर के बारे में हमने कुछ बताना है तो यहाँ पे लिखेंगे हम dd में एन इनपुट डिवाइस। स्कैनर क्या है, एक इनपुट डिवाइस। इसके बाद यहाँ पे हम dl को यहाँ पे ओपन किया हुआ है तो यहाँ पे हम dl को बंद करेंगे। ये देखो यहाँ पे dl को बंद किया हुआ है। इसके बाद हेडिंग को बंद करेंगे, इसके बाद बॉडी को बंद करेंगे और इसके बाद HTML को बंद करेंगे। तो जब हम आउटपुट देखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे जैसे कीबोर्ड लिखा हुआ है तो कीबोर्ड यहाँ पे लिखा हुआ आएगा और ये जो dd है डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन, ये जो है एन इनपुट डिवाइस, ये आगे से यहाँ से लिखा हुआ आएगा। इसके बाद मॉनिटर है, मॉनिटर यहाँ पे लिखा हुआ आएगा और ये एन आउटपुट डिवाइस ये यहाँ से आगे से लिखा हुआ आएगा। इसके बाद स्कैनर है, ये यहाँ पे लिखा हुआ आएगा और ये जो एन इनपुट डिवाइस ये आगे से लिखा हुआ आएगा यहाँ से। इसको करके देखते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव एज करेंगे। सेव एज करने के बाद कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे क्लिक किया, यहाँ पे फाइल नेम देंगे तो फाइल नेम हमने दी एफ जी, इसके बाद डॉट HTML, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद इसको सेव करेंगे। सेव करने के बाद ये डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये नीचे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे आ गया है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये वेब पेज में दिखाई दे रहा है। ये देखो हमने dt में लिखा था कीबोर्ड, तो कीबोर्ड यहाँ से लिखा हुआ आया, ये देखो आगे से। इसके बाद dd में हमने लिखा हुआ है कीबोर्ड के बारे में एन इनपुट डिवाइस, तो ये जो है ये देखो कीबोर्ड के यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये थोड़ा आगे से स्टार्ट हुआ, तो ये है dd डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन। इसी तरह ये देखो मॉनिटर, ये हमने कहाँ पे लिखा था, dt में, तो ये यहाँ पे लिखा हुआ आया और इसके बारे में हमने dd में लिखा था एन आउटपुट डिवाइस, तो ये यहाँ से लिखा हुआ आया। इसी तरह स्कैनर, ये देखो dt में लिखा था तो ये यहाँ पे लिखा हुआ आया और स्कैनर के बारे में हमने कुछ लिखा हुआ है तो ये जो है dd में लिखा हुआ है एन इनपुट डिवाइस, तो ये देखो ये यहाँ पे लिखा हुआ आया। तो इस तरह से यहाँ पे हम डेफिनेशन लिस्ट का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने डेफिनेशन लिस्ट के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.